प्रिय विद्यार्थियों, बीएससी पार्ट सेकंड की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की क्लास में एक बार पुनः आपका स्वागत है जो है। पिछले वीडियो लेक्चर यानी फिनॉल पार्ट टेन में हमने आपको जो है दो अभिक्रियाओं के बारे में बताया था। एक तो थी अभिक्रिया जो है क्लेजन रीअरेंजमेंट और दूसरी अभिक्रिया थी लेडरर मैनासे अभिक्रिया। इन दो अभिक्रियाओं के बारे में बताया था। अब हम कुछ और यानी अतिरिक्त अभिक्रियाएँ फिनॉल्स के उनके बारे में पढ़ेंगे जो है। तो ये अभिक्रियाएँ हैं। नंबर पहली अभिक्रिया है लिबरमान्स नाइट्रोसो रिएक्शंस। इसमें हम क्या करते हैं कि जो फिनॉल होता है उसको जो है टेस्ट के लिए यानी भिन्न भिन्न कलर देती है जो है, हम उसको टेस्ट के लिए प्रयोग में लेते हैं। दूसरा है ऑक्सीडेशन की अभिक्रिया, यानी फिनॉल जो है जब वायु में रख देते हैं तो वो गुलाबी रंग का या पिंक रंग का या भूरे रंग का जो है हो जाता है, तो उससे संबंधित है जो है। तो मैं doctor B K Agarwal, associate professor in chemistry, government Lohia college Churu, पुनः आपका एक बार बीएससी केमिस्ट्री की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की क्लास में स्वागत करता हूं। जैसा कि अभी अभी मैंने आपको बताया कि जो है हम फिनॉल की कुछ अन्य अभिक्रियाओं जैसे लिबरमैन नाइट्रोसो अभिक्रिया के बारे में पढ़ेंगे। तो जब फिनॉल को सांद्र एच टू एस ओ फोर और सोडियम नाइट्राइट के साथ गर्म करते हैं तो लाल भूरा रंग प्राप्त होता है। कैसा? लाल भूरा रंग प्राप्त होता है। जो शीघ्र जो है नीले रंग में परिवर्तित हो जाता है। और यदि विलयन में जल की काफ़ी अधिक मात्रा मिलाई जाए या जल की मात्रा से तनु किया जाए तो विलयन का रंग लाल हो जाता है। और इस लाल रंग के विलयन को यदि छात क्षार यानी एन ओ एच के साथ अभिक्रिया कराई जाए तो नीला रंग प्राप्त हो जाता है। तो ये डिफरेंट जो कलर्स प्राप्त होते हैं ये फिनोलिक समूह को उपस्थित है उसकी सिद्ध करने में यानी उसकी फिनोलिक समूह के जो एक करेक्टरिस्टिक टेस्ट को जो है प्रदर्शित करती है। जो है क्या करते हैं हम सबसे पहले फिनॉल को जो है फिनॉल को कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड और सोडियम नाइट्रेट, जिससे क्या बनता है एच एन ओ टू बनता है जो है, और वो विलयन भूरे लाल रंग का हो जाता है, फिर हरे नीले रंग का हो जाता है जब हम डाइल्यूट करते हैं जो है, और जो सी थ्री बन जाता है, और यदि डाइल्यूट करते हैं तो लाल रंग में परिवर्तित हो जाता है, और जिसको क्षार के संग ट्रीट करने से जो है कैसा रंग प्राप्त हो जाता है, नीला रंग प्राप्त होता है जो है। अभिक्रियाएं कुछ इस प्रकार से होती हैं जो है। सर्वप्रथम क्या होता है कि जो है जो फिनॉल है, ये जो फिनॉल है इसकी एच एन ओ टू यानी N A N O two और concentrate H two S O four की अभिक्रिया से H N O two in situ बनता है जो है। ये एच एन ओ टू जो है इसके संग करके पैरानाइट्रोसोफिनॉल और पैराकिनोन मोनोऑक्सीम जो है बना लेता है जो है। अब ये जो है कैसा होता है, भूरे लाल रंग का होता है। प्रारंभ में जो है क्या बनता है जो है पैरानाइट्रोसोफिनॉल, और जो किस में कन्वर्ट हो जाता है जो है इसके पैराकेनोल मोनोऑक्सीम में परिवर्तित हो जाता है। ये पैरा मोनोऑक्सीम जो है पैराकिनोन मोनोऑक्सीम, ये फिनॉल के जो पैरा पोजीशन पर हाइड्रोजन होता है उसके साथ जो है यहाँ पे रिएक्शन करता है और ये जो है एक संकुल बनाता है। किसके संग जो है ये सल्फ्यूरिक एसिड इसमें रहता है, तो जब हम सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं तो इसको इंडोफिनॉल मोनोसल्फेट, क्या नाम है इसका, इंडोफिनॉल मोनोसल्फेट, ये एक संकुल बन जाता है जो है। और जब इसमें एक्सेस जल की मात्रा मिलाते हैं तो ये क्या होता है, इसका इंडी इंडोफिनॉल बन जाता है जो कि लाल रंग का होता है। जब इसको क्षार के साथ क्रिया करते हैं तो इसका सोडियम साल्ट जो है सोडियम लवण बन जाता है जो कि नीले रंग का, ये कैसा सोडियम लवण, ये सोडियम लवण बन जाता है, या एन एच, ये जो है एच जो है रिप्लेस हो जाता है और माइनस एच टू जो है यहाँ पे निकल जाता है और ये सोडियम साल्ट या सोडियम लवण बन जाता है जो कि नीले रंग का होता है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है जिससे कि जो है हम फिनॉल का कंफर्मेशन टेस्ट जो है निश्चयात्मक परीक्षण करते हैं जो है। अब दूसरी अभिक्रिया है जो है फिनॉल का ऑक्सीडेशन। फिनॉल का ऑक्सीडेशन, जब फिनॉल का हम शुरू स्टार्टिंग या फिजिकल प्रॉपर्टी जो फिनॉल की बताई थी तब आपको बताया था कि ये जो है कैसा है कि ये वायु में रख देने पर जो है ऑक्सीकृत हो जाता है और लाल रंग का या गुलाबी या भूरे रंग में परिवर्तित हो जाता है। वैसे तो जो है इनके ऑक्सीकरण की कोई निश्चित रूप नहीं है, लेकिन फिर भी ये माना जाता है कि ये संबंध जो है किसमें, किनोन में किनोन या फिनोकिनोन में बनाते हैं। किस तरीके से? ये फिनॉल है, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो है किनोन बन गया ये, और ये किनोन जो है एक अन्य फिनॉल के साथ रिएक्शन करके, यानी जो ऑक्सीजन है किनोन की, ये ऑक्सीजन दो फिनॉल के अणुओं के साथ रिएक्ट करके फिनोकिनोन क्या बना लेगी, फिनोकिनोन जो है बना लेती है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग के साथ उससे जुड़ जाती है जो है, और ये फिनोकिनोन बनाती है। तो अतः किसी फिनॉल यौगिक का ऑक्सीकरण में जो फिनॉल समूह को यदि हमें प्रोटेक्ट करना है, यदि हम चाहते हैं कि उसका फिनॉल समूह बना रहे, तो हमें क्या करता है, करना पड़ता है कि उस फिनॉल समूह को जो है पहले किसी ऐसे अभिकर्मक से रिएक्शन कराते हैं जिससे कि वो जो है फिनॉल उसके ऑक्सीडेशन में पार्टिसिपेट नहीं करे जो है। तो हम क्या करते हैं, जैसे पैराक्रीसोल है, पैराक्रीसोल क्या होता है जो है पैरामिथाइल फिनॉल, पैरामिथाइल फिनॉल को जो है हम क्या कहते हैं, पैराक्रीसोल कहते हैं, पैराक्रीसोल। तो इसके जो ओ एच समूह को प्रोटेक्ट करने के लिए किससे, acetyl chloride C H three C O C L से रिएक्शन कर जाते हैं, तो ये हमारा कॉम्प्लेक्स जो है बन जाता है, यानी इसमें जो ओ एच है वो एस्टर समूह में परिवर्तित हो जाता है। अब इसका ऑक्सीडेशन करते हैं जिससे सी एच थ्री समूह जो है सी डबल ओ एच समूह में परिवर्तित हो जाता है। अब इसकी जो कंपाउंड बना ये इसके जो है अम्लीय हाइड्रोलिसिस यानी जल अम्लीय जल अपघटन करा देते हैं, जिससे हमारा जो फिनॉल ग्रुप है वो पुनः वापस प्राप्त हो जाता है। तो पैरा हाइड्रोक्सी बेंजोइक एसिड इस तरीके से जो है जो सी एच थ्री समूह था, सी एच थ्री समूह था उसको हमने किसमें सी डबल ओ एच समूह में परिवर्तित कर दिया। अगर डायरेक्ट करते तो इसका भी ऑक्सीडेशन हो जाता, क्योंकि हमें ये समूह रखना था तो इसलिए जो है इसका पहले प्रोटेक्शन किया और फिर डी प्रोटेक्शन जो है कर देते हैं। डी प्रोटेक्शन में जो है तो हमारा पुराना ओ एच समूह जो है आ जाता है। यदि अभिक्रिया पर सल्फेट के साथ कराई जाए तो एक ओ एच समूह बढ़ जाता है और यह समूह जो है सामान्यतः पैरा स्थिति पर जुड़ता है, और यदि पैरा स्थिति पर कोई समूह जुड़ा हुआ हो तो यह समूह जो है ऑर्थो स्थिति पर जुड़ जाता है। इस अभिक्रिया को एल्ब पर सल्फेट अभिक्रिया कहते हैं, ऑक्सीकरण कहते हैं जो है। क्या नाम है इसका? एल्ब पर सल्फेट अभिक्रिया। अभिक्रिया कुछ इस प्रकार, तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो रिएक्शन है वो नहीं आ पाई है जो है। तो जब इसके पैरा पोजीशन पर अभिक्रिया कराई जाती है, यानी पैरा पोजीशन पर जो है जुड़ता है जो है परसल्फेट के साथ ऑक्सीकरण कराएं, और यदि पैरा स्थिति पर कोई समूह जुड़ा हुआ हो तो यह जो है ऑर्थो स्थिति पर जुड़ जाता है। इस ऑक्सीकरण को जो है एल्प्स परसल्फेट ऑक्सीकरण कहते हैं। तो इस प्रकार से ये जो है हमारी जो अभिक्रियाएं हैं, दो अभिक्रियाएं मैंने आपको बताई, एक तो ऑक्सीडेशन की जो है और दूसरी जो है बताइए आपको जो है लिबरमन नाइट्रोसो टेस्ट। ये हम जो है सेकेंड ईयर में भी जब कंफर्मेटिव टेस्ट करते हैं या फर्स्ट ईयर में भी करते हैं फिनॉल का जो है कंफर्मेटिव टेस्ट जो है, तो उस समय ये अभिक्रिया का टेस्ट जो हम करते हैं। तो आज के लिए इतना ही। वीडियो को यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करें सब और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं जो है। धन्यवाद।